जय श्री महाकाल। दोस्तों, ज्योतिष जगत के इस अंक में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस अंक में हम जानेंगे कि जन्माष्टमी का त्यौहार कब मनाया जाएगा तथा जन्माष्टमी के त्यौहार के दिन कौन कौन से विशेष उपाय करने से श्री कृष्ण जी की विशेष कृपा हमको प्राप्त हो सकती है, जिससे हमारे सभी प्रकार के बिगड़े हुए काम बन सकते हैं एवं हमें सुख की और संपन्नता की प्राप्ति हो सकती है। तो दोस्तों, आइए शुरू करते हैं Jyotish jagat by dev niranjan. दोस्तों, हिंदू पंचांग के अनुसार भाद्र मास के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि का आरंभ 29 अगस्त को रविवार को रात 11:25 पर होगा। अष्टमी तिथि 30 अगस्त को रात में 1:59 तक रहेगी। इस हिसाब से व्रत के लिए उदया तिथि को मानते हुए 30 अगस्त को जन्माष्टमी होगी, इसलिए देश भर में जन्माष्टमी 30 अगस्त को मनाई जाएगी। पूजा का शुभ मुहूर्त 30 अगस्त की रात को 11:59 से 12:44 तक रहेगा। दोस्तों, अब हम देखते हैं कि जन्माष्टमी के दिन किस प्रकार के उपाय करने से हमको किस प्रकार का लाभ प्राप्त हो सकता है। दोस्तों, धन लाभ के लिए एवं आर्थिक संकट के निवारण के लिए जन्माष्टमी के दिन प्रातःकाल स्नान आदि करने के बाद किसी भी राधा कृष्ण मंदिर में जाकर प्रभु श्री कृष्ण जी को पीले फूल की माला का अर्पण करें। इससे आर्थिक संकट दूर होने लगता है एवं धन लाभ के प्रबल योग बन सकते हैं। दोस्तों, मनोकामनाओं की पूर्ति के लिए जन्माष्टमी के दिन प्रातः दक्षिणावर्ती शंख में जल भरकर भगवान श्री कृष्ण का अभिषेक करें। इसके बाद यह उपाय हर शुक्रवार को करें। इस उपाय को करने वाले जातक से माँ लक्ष्मी शीघ्र प्रसन्न हो जाती है और समस्त प्रकार की मनोकामनाएं पूर्ण होती है। दोस्तों, ऐश्वर्य प्राप्ति के लिए जन्माष्टमी के दिन भगवान श्री कृष्ण को सफेद मिठाई, साबूदाने अथवा चावल की खीर यथाशक्ति मेवे डालकर बनाकर उसका भोग लगाएं। उसमें चीनी की जगह मिश्री डाल दें एवं तुलसी के पत्ते भी अवश्य डालें। इससे भगवान द्वारकाधीश की कृपा से ऐश्वर्य प्राप्ति के योग बनते हैं। दोस्तों, धन और यश की प्राप्ति के लिए श्री कृष्ण जन्माष्टमी के दिन किसी मंदिर में भगवान के पीले रंग के कपड़े, पीले फल, पीला अनाज व पीली मिठाई दान करने से भगवान श्री कृष्ण और माता लक्ष्मी दोनों प्रसन्न हो जाते हैं और उस जातक को जीवन में कभी भी धन और यश की कोई कमी नहीं रहती है। सर्व कार्य सिद्धि के लिए जन्माष्टमी के दिन श्री कृष्ण जी के मंदिर में जटा वाला नारियल और कम से कम 11 बादाम चढ़ाएं। ऐसी मान्यता है कि जो जातक जन्माष्टमी के दिन शुरुआत करके कृष्ण मंदिर में लगातार 27 दिन तक जटा वाला नारियल और बादाम चढ़ाता है, उसके सभी प्रकार के कार्य सिद्ध हो जाते हैं।
दोस्तों, व्यापार और नौकरी में तरक्की के लिए जन्माष्टमी के दिन अपने घर में 7 कन्याओं को घर बुलाकर उन्हें खीर या सफ़ेद मिठाई खिलाकर कोई भी उपहार दे दें। ऐसा उसके बाद 5 शुक्रवार तक लगातार करें। इससे माँ लक्ष्मी जी की कृपा हमेशा आप पर बनी रहेगी और व्यापार कारोबार में मनवांछित सफलता मिलती है। जन्माष्टमी के दिन भगवान श्री कृष्ण को पान का पत्ता अर्पित करें। फिर उसके बाद उस पत्ते पर रोली से श्री यंत्र लिखकर उसे अपनी तिजोरी में रख लें। इस उपाय से लगातार धन का आगमन होता रहता है। स्थायी सुख समृद्धि के लिए जन्माष्टमी की रात को 12 बजे जब भगवान श्री कृष्ण का जन्म हुआ था, उस समय भगवान श्री कृष्ण का केसर मिश्रित दूध से अभिषेक करने से भगवान द्वारकाधीश की कृपा से जीवन में स्थायी सुख रूप से सुख समृद्धि प्राप्त होती है। जीवन में अस्थिरता एवं संघर्ष को दूर करने के लिए जन्माष्टमी के दिन प्रातः श्री कृष्ण मंदिर में जाकर भगवान के गले में तुलसी के पत्तों की माला या जाप करने वाली तुलसी की माला डालकर वहीं पर तुलसी की माला से ओम नमो भगवते वासुदेव की 5 या 11 माला जाप करने से जीवन में संघर्ष की स्थिति समाप्त हो जाती है। दोस्तों, परिवार में सुख शांति के लिए जन्माष्टमी संध्या के समय घर में तुलसी के पौधे के पास घी का दीपक जलाएं और ओम नमो भगवते वासुदेव का जाप करते हुए तुलसी की 11 परिक्रमा करें। इससे परिवार में सुख शांति और प्रेम का वातावरण बना रहता है। और जीवन में सफलता के लिए जन्माष्टमी के दिन नित्य माथे पर पीले चंदन या केसर में गुलाब जल मिलाकर उसका टीका लगाएं। इस उपाय से जीवन में सफलता का मार्ग प्रशस्त होता है और समाज में यश प्राप्त होता है। इसके अलावा दोस्तों, यदि किसी के विवाह में विलंब हो रहा है या वैवाहिक जीवन के अंदर कुछ कटुता चल रही है, उसके लिए कृष्ण जन्माष्टमी के दिन आप किसी भी कृष्ण मंदिर जाएं और वहां पर 108 हरी इलायची दान करें और हर इलायची के साथ में ओम नमो भगवते वासुदेवाय या ओम क्लीं कृष्णाय नमः मंत्र का जाप करें। इस प्रकार 108 इलायची यदि आप भगवान श्री कृष्ण के मंदिर में चढ़ाएंगे या खाटू श्याम मंदिर में चढ़ाएंगे तो आपके सभी प्रकार के मनोरथ पूर्ण होंगे। तो दोस्तों, ये थे कृष्ण जन्माष्टमी के दिन करने वाले आसान उपाय। यदि आपको यह वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक और शेयर अवश्य कीजिए। अगले अंक तक के लिए जय श्री महाकाल।